कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो चलिए मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं SSC MTS जो आने वाली परीक्षा है और अग्निवीर के लिए जो जीडी और आपका जो है क्लर्क वालों के लिए इम्पोर्टेंट जो है जीएस की जो है मैं आपके लिए प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूं, जो कि यहाँ पर हिस्ट्री के आज हम 50 क्वेश्चन की क्लास हमारी रहा करेगी, जिसमें हम हिस्ट्री के क्वेश्चन आपको डिस्कस कराएंगे। तो अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है rojgar with ankit publication यानी अंकित भाटी सर के द्वारा जीएस की बुक से लिए हुए क्वेश्चन आपके क्वेश्चन है। तो डियर फ्रेंड चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर आज का पहला क्वेश्चन। तो यहाँ पर आपसे कहता है पहले क्वेश्चन में कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग वृक्ष की पूजा करते थे। जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे वो किसकी पूजा करते थे? क्या हनुमान की, क्या काली की, या पशुपति की, या अयप्पा की? तो डियर फ्रेंड्स राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? डी ऑप्शन is right हो जाएगा। यहाँ पर ये किसकी पूजा करते थे? ये पशुपति की पूजा करते थे। तो डियर फ्रेंड्स यहाँ पति जो है आपकी पशुपति की ये पूजा करते थे। तो यहाँ पर बात करेंगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका second number. Second number question आपसे कहता है भाई कि पत्थर की बनी नृत्य करते हुए पुरुष की मूर्ति नटराज किस स्थान पर पाई गई थी? यानी जो एक पत्थर की बनी हुई नृत्य करते हुए पुरुष की मूर्ति थी नटराज जैसे बोलते हैं, वो कौन से स्थान में पाई गई थी? पाई गई थी क्या लोथल में पाई गई थी, या रंगपुर में, या मोहनजोदड़ो में, या हड़प्पा में ये पाई गई थी? तो ये फ्रेंड दूसरे का जो आंसर होगा तो कहाँ पाई गई थी ये? हड़प्पा में ये पाई गई। तो राइट आंसर सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है third number. Third number question आपसे कहता है कि इनमें से किसे भारतीय रेलवे का जनक माना जाता है? आपको बताना है कि भारतीय रेल का जनक किसे माना जाता है, क्या रिपन को, क्या मिंटो को, या इरविन को, या डलहौजी को? तो डियर फ्रेंड्स यहाँ पर थ्री नंबर का जो ऑप्शन होगा आपका कौन सा, जो डलहौजी है इसको हमें क्या किस नाम से जानते हैं, यानी जो इसे भारतीय रेल का जनक कहा जाता है लॉर्ड डलहौजी को। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। नंबर चार आता है आपका मोहनजोदड़ो शब्द का अर्थ क्या है? मोहनजोदड़ो शब्द का अर्थ आपको बताना है कि रहने का टीला है, बाजार का स्थल है, पसंदीदा शहर है, या मृतकों का टीला है। तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? मृतकों का टीला इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फिफ्थ नंबर क्वेश्चन आता है, जिसमें आपसे बात की गई कि निम्नलिखित में से कौन सा गवर्नर जनरल ठगी प्रथा के उन्मूलन से संबंधित था। कौन सा गवर्नर जनरल था जो ठगी प्रथा के उन्मूलन से संबंधित था? क्या कॉर्नवालिस था, या विलियम बेंटिक था, हेनरी हार्डिंग था, या चार्ल्स मेटकॉफ था? तो फाइव नंबर की जब हम राइट आंसर की जब बात करेंगे तो विलियम बेंटिक जो था आपका वो ठगी प्रथा के लिए उन्मूलन से संबंधित था। कौन? बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, जिसमें आता है आपका विलियम बेंटिक। बढ़ेंगे यहाँ पर सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन की किस काल या युग में पत्थर के औजारों का सबसे पहले प्रयोग पहले पाए गए थे? सॉरी, तो किस काल में बताना है या युग में बताना है कि पत्थर के औजार सबसे पहले हमें मिले थे, कि नवपाषाण काल में मिले थे, या पुरापाषाण काल में मिले थे, या मध्य पाषाण काल में, लघु पाषाण काल में? तो सिक्स नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, पुरापाषाण काल से हमें पत्थर के औजार प्राप्त हुए हैं। कहाँ से? पुरापाषाण काल से हमें पत्थर के औजार मिले हैं। बात करेंगे यहाँ सेवन्थ नंबर क्वेश्चन की। सेवन्थ नंबर क्वेश्चन आपसे कहता है इतिहास के आरंभिक काल को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? आपको बताना है कि इतिहास का जो आरंभिक काल था उसे क्या कहा जाता है। तो डियर फ्रेंड्स यहाँ पर चार ऑप्शन आपके हैं, आपको बताना है क्या पूरा पाषाण काल कहा जाता था या मध्य पाषाण काल या नव पाषाण काल या लघु पाषाण काल। तो सेवन्थ नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, इसे हम कहते थे आपका पुरा पाषाण काल। क्या कहते थे? पुरा पाषाण काल। ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। तो यहाँ बढ़ेंगे एट नंबर की, यानी मोहनजोदड़ो का सबसे बड़ा भवन कौन सा है? आपको बताना है जो मोहनजोदड़ो का सबसे बड़ा भवन कौन सा है। क्या विशाल स्नानागार या अन्नागार या दो मंजिला भवन या संस्तंभ हॉल। तो डियर फ्रेंड्स आठ नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स क्या क्या है, जो अन्नागार है वो हमारा मोहनजोदड़ो का सबसे बड़ा भवन है। कौन सा? Option number B. अगर आपको पीडीएफ इसकी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाएंगे, वहाँ से टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको मिल जाएगा। ग्रुप को आप ज्वाइन करेंगे, क्लास के जो है बाद में आपको पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दी जाती है। तो पढ़ेंगे यहाँ पर नाइन्थ नंबर क्वेश्चन आपसे पूछता है, इसमें कहता है कि बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश अपने कहाँ दिए थे? जो गौतम बुद्ध थे इन्होंने सर्वाधिक उपदेश आपके कहाँ दिए थे? कि श्रावस्ती में दिए थे या पावा में दिए थे या उज्जैन में या गंधार में? तो डियर फ्रेंड्स नाइन का जो आंसर होगा आपका कहाँ दिए थे? श्रावस्ती में इन्होंने सबसे ज़्यादा उपदेश अपने दिए थे। तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे टेंथ नंबर क्वेश्चन की, बौद्ध धर्म में त्रिरत्न क्या इंगित करता है? तो जो बौद्ध धर्म में त्रिरत्न हुआ करते थे वो क्या इंगित करते थे? क्या ए ऑप्शन में सत्य, अहिंसा, दया को करते थे, या बी ऑप्शन में प्रेम, करुणा, क्षमा को करते थे, या सी ऑप्शन आपका आता है बुद्ध और धम्म या संघ को, या डी ऑप्शन आपका आता है विनय पिटक, सुत्त पिटक या अभिधम्म पिटक को ये इंगित करते थे। तो राइट आंसर क्या होगा टेन नंबर का यहाँ पर बुद्ध, धम्म और संघ को ये आपको क्या करते थे? इंगित करते थे बौद्ध धर्म के त्रिरत्न। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे यहाँ पर eleventh number question. Eleventh number question कहता है गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? क्या बोध गया में दिया, लुम्बिनी में, कुशीनगर में या आपका सारनाथ में? तो इलेवेंथ नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड सी कहाँ दिया था आपका? सारनाथ में प्रथम उपदेश गौतम बुद्ध ने दिया था। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे ट्वेल्थ नंबर, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल आपको बताने हैं कौन थे? क्या विलियम बेंटिक या डलहौजी या आपको कॉर्नवालिस या इनमें से कोई नहीं? कौन थे प्रथम गवर्नर जनरल? तो ट्वेल्थ नंबर का आंसर क्या होगा? विलियम बेंटिक जो थे आपके वो कौन थे? भारत के प्रथम गवर्नर जनरल। ये ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे यहाँ पर थर्टीन नंबर क्वेश्चन, बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? अब बताना है बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? क्या रॉबर्ट क्लाइव थे या विलियम बेंटिंक था या चार्ल्स कॉर्नवालिस या वॉरेन हेस्टिंग्स? तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर थर्टी नंबर का आपका सी ऑप्शन। जो वॉरेन हेस्टिंग्स था आपका वो बंगाल का प्रथम जवर्नल जर्न गवर्नर जनरल था। बढ़ेंगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपको डिफरेंस यहाँ पर।
Fourteen number question, fourteen number question आपसे कहता है यहाँ पर महावीर रिक्त तीर्थंकरों में से अंतिम तीर्थंकर मा-, माने जाते थे। जो महावीर स्वामी थे कौन से तीर्थंकर माने जाते थे? तो डियर फ्रेंड्स यहाँ पर चौदह नंबर का जो आंसर होगा फोर्टीन का वो सी ऑप्शन हो जाएगा राइट, यानी चौबीस में जो है तीर्थंकरों में से अंतिम तीर्थंकर ये माने जाते थे। तो आते हैं फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पर। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन कहते हैं कि सबसे पुराना वेद आपका कौन सा है? तो सबसे पुराना वेद आपका कौन सा है? क्या सामवेद है या यजुर्वेद है या ऋग्वेद है या आपका अथर्ववेद है? तो फिफ्टीन नंबर का आंसर क्या होगा डियर फ्रेंड्स? यानी ऋग्वेद जो है सबसे पुराना आपका पुराना वेद है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे सिक्सटीन नंबर पर, भगवान महावीर का मूल नाम क्या है? यानी जो महावीर स्वामी थे इनका जो है मूल नाम क्या था? क्या आनंद था, सिद्धार्थ था, वर्धमान था या सारिपुत्र था? तो सिक्सटीन नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स वो हो जाएगा डी ऑप्शन बिल्कुल सही। यहाँ पर वर्धमान इनका क्या नाम था, बचपन का नाम कह सकते हैं या इनका मूल नाम हम कह सकते हैं। बढ़ेंगे यहाँ पर सत्रह नंबर क्वेश्चन। सत्रह नंबर क्वेश्चन आपसे कहता है यहाँ पर कि चौबीसवें जैन तीर्थंकर का नाम क्या था? जो चौबीसवें जैन तीर्थंकर का नाम आपको बताना है कि गोमतेश्वर थे या पारसनाथ थे या महावीर थे या आपका ऋषभ थे। तो सत्रह नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स वो चौबीसवें जैन तीर्थंकर थे महावीर। महावीर स्वामी जो थे जैन धर्म के जो है चौबीसवें तीर्थंकर थे। डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे एट्टीन नंबर क्वेश्चन पर, भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते अर्थात सत्य की हमेशा विजय होती है, किस प्राचीन भारतीय शास्त्र से उद्धत एक मंत्र है? कहाँ से ये है जो सत्यमेव जयते लिया गया है? क्या ऋग्वेद से लिया गया है या मुंडकोपनिषद से लिया गया है या मत्स्य पुराण से लिया गया है या आपका भगवत गीता से लिया गया है? तो 18 नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स वो बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसे कहाँ से लिया गया है? मुंडकोपनिषद से इसे लिया गया है सत्यमेव जयते को। बढ़ेंगे यहाँ पर 19 नंबर क्वेश्चन आपका आता है जिसमें कहते हैं आपसे 19 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर, इसमें बात की जाती है कि निम्नलिखित में से कौन सा वेद जादुई अनुष्ठानों और वशीकरण के बारे में बताता है। आपको बताना है कि ऐसा कौन सा वेद है जिसमें जादू टोना और यहाँ पर जो है वशीकरण के बारे में बताता है। क्या अथर्ववेद बताता है या सामवेद या यजुर्वेद या ऋग्वेद। तो 19 नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स कौन सा अथर्ववेद जो है आपको क्या बताता है, जादुई टोने और जो है वशीकरण के बारे में आपका बताता है। सामवेद किसके बारे में बताता है? तो आप बताएंगे सामवेद जो है संगीत के बारे में बताता है आपके लिए। तो बढ़ेंगे यहाँ पर ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, ट्वेंटी नंबर की बात कर लेते हैं। न्याय दर्शन को प्रचारित किया था, जो न्याय दर्शन था उसको किसने प्रचारित किया था? क्या आपका जो है चाणक्य ने किया, गौतम ने किया, जैमिनी ने किया या कपिल ने किया? तो ट्वेंटी नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसे कपिल ने जो है आपका क्या किया था, जो है इसका प्रचारित किया था। बात करेंगे twenty one number. Twenty one number आपसे कहता है गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो आपको बताना है कि गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था, क्या अयोध्या में हुआ था, लुम्बिनी में, मगध में या वैशाली में? तो 21 नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स जो है गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था, तो बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बात करेंगे 22 नंबर की, गौतम बुद्ध की माँ का क्या नाम था? आपको बताना है कि गौतम बुद्ध की माँ का क्या नाम था, क्या माया था, त्रिशला था, कौशल्या था या कनिका था? तो 22 नंबर की जब हम बात करेंगे डिफरेंट तो गौतम बुद्ध की माँ का नाम था माया, तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे यहाँ पर 23 नंबर क्वेश्चन, ही हीनयान और महायान किस धर्म के पंथ हैं? आपको बताना है कि जो हीनयान और महायान है किस धर्म के पंथ हैं, क्या हिंदू धर्म के हैं, जैन धर्म के हैं, सिख धर्म के हैं या बौद्ध धर्म के हैं? तो 23 नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स ये किसके हैं हीनयान और महायान? तो आप बताएंगे बौद्ध धर्म के ये पंथ हैं। किसके हैं? बौद्ध धर्म के, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे यहाँ पर 24 नंबर क्वेश्चन, 24 आता है, बुद्ध चरितम नामक महाकाव्य किसने लिखा है? जो बुद्ध चरितम नामक महाकाव्य है वो किसके द्वारा लिखा गया है? क्या गौतम बुद्ध के द्वारा, नागार्जुन के द्वारा या अश्वघोष के द्वारा या हेमचंद्र के द्वारा? तो 24 नंबर का जो आंसर है डियर फ्रेंड्स डी करेक्ट होगा, यानी जो है आपका अश्वघोष के द्वारा इसे लिखा गया है, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। 25 नंबर क्वेश्चन आता है, शारदा एक्ट जो है संबंधित है, आपको बताना है कि शारदा एक्ट को किससे संबंधित है, क्या बाल विवाह प्रतिबंध से या अंतरजातीय विवाह प्रतिबंध से या विधवा विवाह से या जनजातीय विवाह से? तो 25 नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स क्या होगा, बाल विवाह प्रतिबंध से ये संबंध है। कौन सा? शारदा एक्ट। ये ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे यहाँ पर आपका 26 नंबर पर, तो 26 नंबर क्वेश्चन आपसे कहता है कि त्रिपिटक किसकी धार्मिक पुस्तक है? आपको बताना है कि जो त्रिपिटक है वो किसकी धार्मिक पुस्तक है, क्या जैन की है, हिंदू की है, बौद्ध की है या पारसी की है? तो 26 नंबर का जो आंसर है डियर फ्रेंड बौद्ध जो है उनकी ये क्या है, धार्मिक पुस्तक है त्रिपिटक, तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बौद्ध धर्म के जो लोग हैं उनकी जो है धार्मिक पुस्तक है त्रिपिटक। 27 नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा यहूदी धर्म से संबंधित है? चार ऑप्शन आपको दिए गए होंगे, इसमें से पूछे आपका यहूदी धर्म से कौन संबंधित है। तो यहाँ पर यहूदी से आपको बताना है क्या धम्मपद है, तोरा है, त्रिपिटक है या गुरु ग्रंथ साहिब है। तो डियर फ्रेंड्स यहाँ सत्ताईस नंबर का जो आंसर होगा वो बी ऑप्शन हो जाएगा, तोरा यहूदी यहूदी धर्म से संबंधित है। कौन? तोरा। ट्वेंटी एट नंबर आता है आपका क्वेश्चन, जैद अविस्ता रिक्त के साथ जुड़ा हुआ है? जो जैन अवेस्ता है वो किसके साथ जुड़ा हुआ है? क्या पारसी धर्म से जुड़ा हुआ है, सिख धर्म से जुड़ा हुआ है, या जैन धर्म से जुड़ा हुआ है, या बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ है? तो 28 नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड, जो जैन अवेस्ता है वो आपका पारसी धर्म से जुड़ा हुआ है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 29 नंबर आता है, जिसमें आपसे कहता है कि गौतम बुद्ध ने अपने उपदेशों में जनसाधारण की भाषा रिक्त का प्रयोग किया। तो जो बौद्ध गौतम बुद्ध थे, इन्होंने अपने उपदेशों में जनसाधारण की भाषा का, कौन सी भाषा का इन्होंने प्रयोग किया था अपने उपदेशों में? क्या मगध भाषा का, या संस्कृत भाषा का, या पाली भाषा का, या प्राकृत भाषा का? तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ ट्वेंटी नाइन नंबर का जो आंसर होगा आपका वो हो जाएगा यहाँ इन्होंने पाली भाषा का प्रयोग किया था। कौन सी भाषा का? पाली का। तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लास अगर आपको पसंद आ रही है तो एक लाइक कर दें और अपने दोस्तों को शेयर कर दें जो mts और agniveer gd और क्लर्क की तैयारी कर रहे हैं। जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन इस हिस्ट्री की बुक से जो कि rojgar with ankit द्वारा लॉन्च की गई है अग्निवीर उसके लिए और mts के लिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है, एक भी क्वेश्चन इस बुक से बाहर नहीं जाएगा। तो डियर फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें अपने दोस्तों के पास। तो थर्टी नंबर क्वेश्चन की जब हम बात करेंगे तो यहाँ बात की जाती है कि गौतम बुद्ध को ज्ञान कहाँ पर प्राप्त हुआ था। बताना है कि जो गौतम बुद्ध थे इनको कहाँ ज्ञान प्राप्त हुआ था, क्या बोध गया में, अमरनाथ में, लुम्बिनी में या आपको कुशीनगर में। तो थर्टी नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, इनको बोध गया में ज्ञान प्राप्त हुआ था। कहाँ पर? बोध गया में इनको ज्ञान प्राप्त हुआ था। बात करेंगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका thirty one number. Thirty one number कहता है कि जातक कथाओं में रिक्त के जन्म और उनके पूर्व जीवन का वर्णन मिलता है। जातक कथाओं में जो है किन के जन्म और पूर्व जीवन का वर्णन मिलता है? तो क्या बुद्ध के जीवन का, भगवान विष्णु के, या भगवान कृष्ण के, या महावीर के? तो इकतीस नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, वो बुद्ध के जीवन का और जन्म का जो है इनके जातक कथाओं में वर्णन मिलता है। तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। थर्टी टू नंबर आता है, यहूदी किस धर्म का पालन करते हैं? तो जो यहूदी थे वो किस धर्म का पालन करते हैं? क्या ईसाई धर्म का, पारसी धर्म का, यहूदी धर्म का या जैन धर्म का? तो थर्टी टू नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, वो लोग किसका पालन करते थे? यहूदी धर्म का ये पालन करते थे। तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब बात करेंगे यहाँ पर थर्टी थ्री नंबर की। तो थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन आता है, नंद वंश का अंतिम सम्राट कौन था? कि नंद वंश का अंतिम सम्राट आपको बताना है कौन था। क्या महापनम पद्मनंद था, घनानंद था, कालाशोक था, या पर इनमें से कोई नहीं था? तो तैंतीस नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, घनानंद जो था नंद वंश का अंतिम शासक था। तो बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आपका थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन आता है जिसमें बात करी जाती है कि हर्यक वंश का शासक अजातशत्रु किसका पुत्र था? तो जो हर्यक वंश का शासक था अजातशत्रु, वो किसका पुत्र था? क्या अनिरुद्ध का था, उदयन का था, या नागदशक का था, या बिंबिसार का था? तो थर्टी फोर का नंबर जो आएगा डियर फ्रेंड्स, जो हर्यक वंश का शासक अजातशत्रु था वो बिंबिसार का पुत्र था। किसका? बिंबिसार का पुत्र था। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन, प्रसिद्ध पुस्तक मेघदूत के लेखक कौन है? तो जो मेघदूत पुस्तक है उसके लेखक कौन है? क्या शूद्रक हैं, कालिदास हैं, भास है या वात्स्यायन है? तो थर्टी फाइव नंबर की जो हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स, तो मेघदूत जो पुस्तक है वो कालिदास के द्वारा लिखी गई है। तो इसके लेखक कौन हो जाएंगे? कालिदास। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बढ़ेंगे यहाँ पर छत्तीस नंबर क्वेश्चन, जिसमें आपसे बात की गई है गुप्त काल के दौरान सोने के सिक्कों का निम्न में से किस नाम से पुकारा जाता था? गुप्त काल में जो सोने के सिक्के हुआ करते थे उसको किस नाम से पुकारा जाता था? क्या द्रम नाम से, दीनार नाम से, रूपका नाम से, टंका नाम से? थर्टी थ्री, थर्टी सिक्स का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स वो बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दीनार से जो है सोने के सिक्के को पहचानते हैं गुप्त काल के दौरान। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। और थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन पर बढ़ लेते हैं। विक्रम संवत कब आरंभ हुआ था? आपको बताना है कि जो विक्रम संवत है कब लागू हुआ था। क्या ईसा पूर्व पचास में, ईसा पूर्व सैंतालीस में, ईसा पूर्व पचपन में या ईसा पूर्व सॉरी सत्तावन में? तो सैंतीस नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, ईसा पूर्व सत्तावन में जो है विक्रम संवत लागू हुआ था। तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका थर्टी एट नंबर क्वेश्चन आता है, मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? मौर्य वंश का आपको अंतिम शासक बताना है। क्या कुणाल था, बृहद्रथ था, संप्रीति था या सुसीम था? तो अड़तीस नंबर की जो हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आंसर नंबर आया था बी। तो बृहद्रथ जो था आपका मौर्य वंश का अंतिम शासक था। उनतालीस नंबर यानी थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन की जो हम बात कर लेते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र कौन था आपको बताना है कि चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र कौन था। क्या बिंदुसार था या चंद्रगुप्त द्वितीय था या बिंबिसार था या अशोक था? तो उनतालीस नंबर की जो हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स, तो यहाँ बिंदुसार जो था चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था। कौन? बिंदुसार। तो ई ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चालीस नंबर क्वेश्चन आता है जिसमें आपसे कहता है कि बिंदुसार का पुत्र कौन था। तो आपको बताना है कि बिंदुसार का पुत्र कौन था, क्या अशोक था या चंद्रगुप्त था या बिंबिसार था या अजातशत्रु था। तो राइट आंसर की जब हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स, तो जो बिंदुसार का पुत्र था वो अशोक था। अशोक जो है बिंदुसार का पुत्र था। तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन।
41 क्वेश्चन आता है जिसमें आपसे बात की गई है कि 326 ईसा पूर्व में भारत पर आक्रमण करने के लिए सिकंदर ने सबसे पहले निम्नलिखित में से किस नदी को पार किया था? जो सिकंदर आया था, जिस जिसने 326 ईसा पूर्व में भारत पर आक्रमण किया था, तो उसने सबसे पहले किस नदी को पार किया था? क्या सिंधु को, झेलम को, सतलज को या चिनाब को? तो इकतालीस नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, जो सिकंदर था इसने सिंधु नदी को सबसे पहले पार किया था, तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ बयालीस नंबर क्वेश्चन आता है फोर्टी टू कि स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? जो स्वामी दयानंद थे उनका बचपन का या उनका मूल नाम क्या था? क्या हविशंकर था, गौरी शंकर था, मूल शंकर था या दया शंकर था? तो फोर्टी टू नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, मूल शंकर इनका नाम था। तो मूल शंकर जो है दयानंद सरस्वती का मूल नाम था, तो मूल शंकर इनका नाम हो जाएगा और डी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 43 की बात कर लेते हैं। यहाँ पर 43 क्वेश्चन में आपसे कहता है कि चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु कौन थे? कि चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु आपको बताना है कौन थे। क्या स्कंदगुप्त थे या विष्णुगुप्त थे या विष्णु शर्मा थे या कल्हण थे? तो 43 का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड, जो विष्णुगुप्त थे वो चंद्रगुप्त मौर्य के कौन थे? गुरु थे। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? बी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। बढ़ेंगे चवालीस नंबर, 44 नंबर क्वेश्चन आप, आता है आपका, अशोक के किस शिलालेख में कलिंग युद्ध के अशोक की विजय का उल्लेख किया है? तो जो अशोक के शिलालेख हैं, कौन सा ऐसा शिलालेख है जिसमें कलिंग युद्ध के बारे में बताया गया है? क्या तेरहवें में, चौथे में, दसवें में या पहले में? तो चवालीस नंबर का जो आंसर है डियर फ्रेंड्स, तेरहवें जो शिलालेख है उसमें जो है कलिंग युद्ध की विजय का वर्णन देखने को मिलता है। ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बात करेंगे यहाँ पैंतालीस नंबर क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक मेगस्थनीज के द्वारा लिखी गई है? तो मेगस्थनीज के द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? क्या हर्षचरित या मालविकाग्निमित्रम या बल्कि स्मृति या इंडिका? तो 45 नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर इंडिका जो है आपका मेगस्थनीज के द्वारा लिखी गई पुस्तक है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आते हैं 46 नंबर क्वेश्चन पर, तृतीय बौद्ध परिषद का आयोजन किसके द्वारा कराया गया था? जो तृतीय बौद्ध परिषद का आयोजन हुआ था वो किसके द्वारा कराया गया था? क्या चंद्रगुप्त के द्वारा, हर्षवर्धन के द्वारा, कनिष्क के द्वारा या आपका अशोक के द्वारा? तो 46 का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स कौन सा हो जाएगा? ये जो कराया अशोक ने तृतीय बौद्ध परिषद का आयोजन किया था या कराया था, तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बढ़ेंगे यहाँ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन जिसमें बात की जाती है अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था?
तो अशोक के जो शिलालेख थे उनको पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? क्या John Tower, Harry Smith, James Prinsep या चार्ल्स मेटकॉफ? तो सैंतालीस नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, जो अशोक के शिलालेख को पढ़ने वाला अंग्रेज था वो जेम्स प्रिंसेप था, जिसने सर्वप्रथम अशोक के शिलालेखों को पढ़कर बताया था। 48 नंबर की बात करेंगे, यहाँ पर कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस प्रकार से डाला गया है? तो जो कौटिल्य की अर्थशास्त्र पुस्तक है उसमें किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है, या आर्थिक जीवन पर, राजनीतिक नीतियों पर, या धार्मिक जीवन पर, या सामाजिक जीवन पर? तो 48 नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, इसमें राजनीतिक नीतियों पर प्रकाश डाला गया है, किसकी? कौटिल्य की अर्थशास्त्र पुस्तक के अंदर। तो डियर फ्रेंड्स बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे यहाँ पर आपका उनचास नंबर क्वेश्चन आता है, जिसमें आपसे बात की जाती है कि मेगस्थनीज दूर था। जो मेगस्थनीज था वो किसका दूत था, आपको ये बताना है कि सेल्यूकस का था, सिकंदर का था, डेरियस का था, या उपरोक्त सभी। तो 49 नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, जो मेगस्थनीज था वो सेल्यूकस का दूत था। किसका? सेल्यूकस का दूत था मेगस्थनीज। तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। 50 नंबर की बात करते हैं, किस मौर्य शासक को अमित्रघात के नाम से जाना जाता है? अमित्रघात के नाम से किस मौर्य शासक को जाना जाता है? क्या चंद्रगुप्त मौर्य को, बिंदुसार को, या दशरथ को, या आपका अशोक को? तो 50 नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, बिंदुसार को हम किस नाम से जानते हैं? अमित्रघात के नाम से जानते हैं। किससे? बिंदुसार को। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, यहाँ पर 51, किसके शासनकाल में मेगस्थनीज भारत, भारत आया था? जो मेगस्थनीज था किसके भारत शासनकाल में आया था? तो बताएंगे यहाँ पर अशोक के शासनकाल में, या हर्षवर्धन के, या चंद्रगुप्त मौर्य के, या कुमार गुप्त के। तो 51 नंबर का जो आंसर है डियर फ्रेंड, जो मेगस्थनीज था वो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में भारत आया था। किसके? चंद्रगुप्त मौर्य के। तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और आज का लास्ट क्वेश्चन 52 नंबर क्वेश्चन कि प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एक लिपि दाएं ओर से बाएं लिखी जाती थी? क्या ब्राह्मी लिपि, क्या नंद नागरी लिपि, या खरोष्टी लिपि, या शारदा लिपि? तो डियर फ्रेंड्स मैं इसका आंसर आपको बताऊं 52 नंबर का, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा डी। जो खरोष्टी लिपि थी वो आपकी दाएं से बाएं की ओर लिखी जाती थी। तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लास अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। मैं इसी तरीके से आपको SSC GD, sorry SSC GD नहीं, SSC MTS और जो आपका agniveer army के लिए जो gd clerk के लिए आपकी जो जीएस है उसके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन rojgar with ankit के जो है मैं निकाल कर लाया हूँ, जो आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। तो अगर आपको टॉपिक वाइज किसी में समझ में नहीं आ रहा है तो मैं हिस्ट्री की मैराथन भी आपको लाकर इस पर डाल दूंगा, आप वहां से मैराथन पढ़ सकते हैं और उस इन क्वेश्चन को आप लगा सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।